हलो दोस्तो मैं बियल शर्मा और आप सभी का अमारे एक और ने वीडियो पर बहुत-बहुत स्वागरता है दोस्तो आज हम फिर से आजे रहे आप सब के लिए एक और बहुती खुबसूरत लग्जरी वीला लेके बहुती प्राइम लोकरिशन पर देखते ही पसंद आ जाए यह ऐसा वीला होने वाला है चाहे इसकी price देड़ लीजी आप चाहे इसकी location देड़ लीजी पूरे detail वीडियो के अंदर ही बताने वालो हूँ चाहे size हो, चाहे इसकी rate हो, चाहे इसकी location हो तो वीडियो आप पूरा जरूर देखेगा, पसंद आए तो like share कीजेगा चैनल पर पहली बार है, तो subscribe करके bell icon भी दबाईए क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाते रहते हैं तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो हम सुरू करते हैं तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं इसकी location दोस्तों ये सिर्सी रोड पर है, सिर्सी रोड पर जो सिर्सी मोड है जहां पर रोयल गिरीन एक बड़ी बिल्डिंग है, उसके पास की ये location है और में जो 200 फिट बाईपास है, डेली बाईपास जिसको बोलते हैं वहां से यहां तक के दूरी अराउंड 4 किलोमेटर की है में जो सिर्सी रोड है, वहां से यहां तक के जो दूरी है वो अराउंड 300 से 300 मिटर की है और जेपू रेलईवे station और बस stand अराउंड 11-12 किलोमेटर की दूरी बें आपको मिल जाते है बहुत ही बड़ीया लोकेशन है, बहुत अच्छी बसावट है, फैसलिटी की बात करें, तो आपको स्कूल, होस्पिटल और मार्केट आपको नियर भाई जेड़ी अपूड है, तो लोन भी आपको 90% तक मिल जाएगा बट करी आपकी प्रोफाइल पर भी डिपेंड होता है, दोस्तों आज जो मापको इस वीडियो में दिक्राने वाल है, वो है यह वाला, दो अप्षन थे बट यह सोल्ड आउट हो चुका है, इसमें यह भी जो प नौर्थ फेशिंग गाउस है और इसके सामने आपको 30 पिट वाइड रोड मिल रही है डामर रोड है आसपास में अच्छी कर्शी बसावाट है बहुत सारी फेमिली जी यहां पर रह रही है यह देखिए और बहुत सारा काम भी चल रहा है जैसे आप इदर देखते हैं तो य यह से वर्गर्ज में मिल रहा है और इसका एक प्लस्पेंट हो रहा है दोस्तों वह इसका सेपरेट पट्टा तो अगर आप SBI से लोग लेना चाहरे है पी एन बी से लोग लेना चाहरे है तो भी आपको आराम से इजीली यह मिल जाएगा तो चलिए चलते हैं अंदर और आप इधर देखता है तो यहाँ पर आपको यह डिजाइन बनारी दी जारी है नेम प्लेट के इसाब से यह दिखिए दोनों तरब पिलर पर आपको लाइट मिल रही है आईरन का अच्छा हेवी डोर आपको यहाँ पर मिल रहा है यह दिखिए और जैसे आप एंटर होत है आप सामने की तरफ यहाँ पर आपको वोटल टेंड का प्रोविजन मिलता है राइड साड में आप देखते है तो यहाँ पर भी आपको एक स्पेस मिल रहा है यहाँ पर आप अपनी टू विलर भी आराम से पार्क कर सकते हैं इसके साथ में देखिए अब चलते हैं अंद और दूसरा मिल रहा है एक अच्छे क्वालिटी का वुडन का हेवी डोर यह देखिए एंडर के साथ आपको मिल रहा है इसके अंदर भी आपको यह डिजाइन देखने को मिल रही है और इसमें एंटर होते ही आपको एक अच्छे स्पेस का होल मिल रहा है यह देख सकते हैं और बहुत ही खुबसूरत डिजाइन के अंदर इसको तयार किया गया है स्टेर्स आपको यहाँ पर अंदर से मिल रही है स्टेर्स के नीचे आप देखते हैं तो यहाँ पर वुडन का काम क्या हुआ है यह देखिए यह स्टोरेज आपको यहाँ पर मिल जाता है पूरा वाल पेपर मिल रहे है चोटी-चोटी LED लाइड के साथ सामने की तरफ आपको बड़ा LED पैनल मिल रहा है यहां पर बड़ी से बड़ी आपकी LED भी इंस्टोल आराम से कर सकते हैं आपको यहां पर देखने को मिलता है तो दोस्तों जैसे ही आप एंटर होते हैं तो आपके राइट साड में बहुत ही प्यारी स्पेस में मौडूलर कीचन मिल रहा है जो लेडिस की सबसे फेवरेट होती है दोस्तों इसका जो डोर है वो देखिए बहुत ही खूब सूरत है इसके अंदर पूरी डिजैन आपको मिल रही है यह दिखिए और स्पेस देखिए दोस्तों बहुत अच्छा स्पेस मिल रहे हैं साथ में अपर और लोवर दोनों तरप आपको कबिनेट मिल रहे हैं स्टोरी इसकी कोड़ी प्रोबलम नहीं है आराम से आप अपना मन चाहे जितना सम्मान रख सकते हैं इसके साथ में आपको फ्रेंट सा अब आपको होल में जो अटेच में वोश्रूम है वो दिखराते हैं वो उससे पहले यदि आप यहां से उपर की तरफ देखते हैं तो यह लोग आपको यहां से नजर आ रहा है उपर आप जूमर लगा सकते हैं जिसकी वज़े से आपको जो विला का लुक है वो और भी और इसके बराबर में आपको इस विला का पहला बैडरूम मिल रहा है जो एक अच्छे स्पेस का बैडरूम है यहां पे आप बैड लगड़ लगड़िये तो यह जो डिजाइन है वो आपके बैड के दोनों तरफ आ जाती है जिसकी वज़े से बैडरूम और भी सुन्दर ह हो जाता है और दोस्तों बहुत ही अच्छे स्पेस का आपको यहां पे वार्डरोप मिल रही है यह देखिए उपर तक है फुल लेंथ में है वुड़न के अंदर है और यह फॉल्सलिंग की डिजाइन यह देखिए ऐसी का पॉइंट जैसा मैंने बताया था सभी रूम में आपको मिल जाता है और फ्लोरिंग के अंदर आपको दो बाई दो की टाहल मिल रही है बेट साइड में डोर विंडो और यह आपका वेंटिलेशन के लिए प्रोपर स्पेस आपको यहां पे मिल रहे है यह देर आपको पानी का पॉइंट भी मिल रहे है तो आप इसको वोसि फ्लोर पर और यहां पर भी आपको एक अच्छे स्पेस का होल मिल जाता है फ्लोरिंग के अंदर आपको दो बाई दो की टाइल मिल रही है और एक अच्छा स्पेस आपको यहां पर मिल रहे है साइड वोल पेपर के साथ में आपको वूदेन की डिजाइन और चोटी-चोट भी हम आपको लेके चलेंगे और जो आसपास का ऐरिया है वो दिखाने वाले हैं अब आपको लेके चलते हैं फ्रंट साइड में फस्ट फ्लॉर पर जो दूसरे नमबर का बैडरूम है वो यह देखिए इसकी जो टाइल से वो देट लीजी इसकी वज़े से जो कॉलर कॉम्ब जाता है और इधर आप चलते हैं तो यहां पर सामने आपको ड्रेसिंग एडिया मिल रहे हैं है इसके बराबर में फूल लांद में आपको वạtरूम्ट मिल रही है वोद्टन में देखिए इसस पाइस अच्छा है कि अधर चलते हैं आगे तो आपको एक अच्छीष्ट तरो वोश्रों मिल रहे हैं, उपर तक आपको टाइल मिल रही है, विंडो मिल रही है, वेंटिलेशन के लिए और फ्रेंट साइड में दोस्तों डोर, बड़ी विंडो दोनों आपको मिल रही है और इधर की तरब हम चलते हैं तो यहाँ पर आपको एक अच्छे space की वालकोनी मिल रही है ये तफन गिलाज के साथ आपको सामने रैलिंग मील रही है और उपर देखते हैं तो ये design देखिए वन एक है फैंसलेड्स और ये है इसका फिरंट का व्यू देड़े लिजे आसपास में नौर्थ वैसिंग ये विला है अब आपको लेकर चलते हैं तीसरे नमबर के बैड रूम में जो मिलता है आपको फर्स्ट फ्लॉर पे बैड सैड में ये भी एक अच्छे स्पेस का है फ्लॉर इंग में आपको यहाँ पर ही दो बैड़ो की वाइट टायल मिल रही है और इधर आप देखते हैं तो यहाँ पर आपको अडरेसिंग अईरिया मिल रहा है स्टोरेज भी आपको इसके अंदर मिल रहा है ये देखिए इसके बराबर में ही एक अच्छी wooden की design के अंदर full length में wardrobe मिल रही है और ये देखिए easter space side wall पे आप देखते हैं तो यहाँ पे आपको wallpaper मिल रहे है बहुत ही सुन्दर false link की design आपको मिल रही है LED light के साथ और सामने इधर देखते हैं तो ये bed के पीछे की design है वो बना के दी जा रही है ताकि आप यहाँ पे जब bed लगाने वाले हैं तो उसके बाद में आपको ये जो bedroom का look है हो अलग ही मिलने वाला है और इस room में आपको attachment यहाँ पे washroom भी मिल रहा है ये भी अच्छे space का है ये देखिए उपर तक आपको tile मिल रही है और इसमें भी window मिल रही है ये देखिए और bed side में आपको door और ये window मिल रही है और ये ventilation के लिए proper space ये देखिए और ये bed side का view है वो चलिए अब आपको चत में लेगे चलते हैं और आजपास का जो view है वो दिख रहते हैं बड़ उससे पहले येदी हम बात करें इस विला की rate की तो जो demandable price है वो है 22 रुपए की नेगोशिबल है आप आए विजट करें दोस्तों हम चत पर आगे और सबसे पहले देखिए जो front का view है वो ये side का view है दोस्तों ये back side का view है ये देखिए अच्छा करसा बस आउट का एरिया है और जो रोयल किरीन है वो देखिए वो सामने दोस्तों मुझी पूरी उमीद है आपको ये वीडियो और ये individual house जरूर पसंद आयो पसंद आयो तो वीडियो को like share जल्दी से कर दिजिए और यदि आप इसकी विजिट करना चाते है तो आप हमसे बात कर सकते हैं हमारे नमबर आपको वीडियो के description में मिल जाएए तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद